मानी अध्यक जी मानी अध्यक जी कॉंग्रेस या उसके समर्थक दल किस तरह से लोककंत्र का गला धोड़ते हैं वो मैं गुदारानुट मैं गाउ में पैदा हुआ मेरे माँ पिता जी आज भी गाउ में रहते हैं आज जब मैं पार्लेमेंट के लिए चल रहा था तो मेरी माँ आज एम्स देवघर में भरती है सर उसने मुझे फोन किया कि बेटा यदि पार्टी तुमको मौका देती है तो आज इस बिल के बारे में जरूर बोले और इसलिए कहा उसने कि जो महिला है सर आज यदि सारे पूरुस यहां मौझूद है तो उसका कारण महिला है यदि महिला नहीं होती तो पूरुस का कोई एक्जिस्टेंस नहीं होता और आज क्योंकि कॉंग्रेस की गलतफामी है गलती है सर और ये जितने अपोजिशन के लोग हैं वो इतने वर्सों तक इस बिल को लेकर नहीं आये हमारे मानने प्रदान मंत्री जी ने ये नैतिक साहस दिखाया हमारी पार्टी ने ये नैतिक साहस दिखाया आज हम दिल लेकर आये हैं इनके पेट में डर्द हो रहा है हम बर्सों से सुनते रहे सर कि जननी जन्म भूमिशो स्वरगाद पीगरियसी यत्र नारियस्तु पुजयंते रमंते तत्र देवता लेकिन क्या हुआ इस देश में महिलाएं स्कूल एजुकेशन के लिए परिशान थी जब तक माननी अटल व्यारी बाजपी जी की सरकार नहीं आई सर्व सिक्षा अभिय खाना बना कर जाना पड़ता था सर्व और इसको जब हमारे प्रधान मंत्री जी ने देखा तो मिड़े मिल स्कीम जब तक की सरकारी स्कूलों में लागू नहीं हुआ तब तक महिलाओं की संख्या बच्चियों की संख्या नहीं बड़ी सर्व और उसके बाद जो सबसे बच्चिया कैसे आगे बढ़ेंगी उसी काई उधारन कर आज जो कल से लेकर परसों से लेकर मानने प्रधान मन्त्री जी लगातार बोल रहे हैं कि सही समय है यही समय और इसी समय पर आज ये एतिहासिक सेशन बुलाकर मानने प्रधान मंत्री जी ने महिलाओं को जो सम्मान देने का काम किया उसके लिए हम भारती जन्ता पार्टी के कारिकरता गौरबान भी थें और हम उनका आदा और रमन करते हैं कि उन्होंने महिलाओं को आरक्षन देने का फैसला किया सर मैं पढ़ रहा था काफी बाते कहीं मैं कैवल दो तीन चीजें बताना चाहता हूँ फिर अपने विशे पर आऊंगा से ये देश इस सम्विधान से चलता है और इसका आर्टिकल एटी टू मनिश टिवारी जी यहां बैटे वे हैं कल से लगातार वो सम्विधान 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 की बात कर रहे हैं अभी सोनिया जी ने भी बोलते वे बाते कहीं कि अभी क्यों नहीं लागू कर दिया कब से लागू कर देंगे यह देश संभिधान से चलता है मैं आर्टिकिल 243D और टू आर्टिकिल 243D जिसके लिए कि उन्होंने बड़ा आपने आपको गौरवानमित महसूस किया कि हमने पंचायत में जो है महला रिजर्विशन लागू किया बड़ा अच्छा किया लेकिन यह आर्टिकिल में 243D और 243D हमने तो नहीं दिया आप दोनों को पढ़ लीजिए 243D और टी क्या पंचायत में किस तरह से रिजर्विशन होगा और मिनिस्फल कॉर्परेशन में किस तरह से रिजर्विशन होगा आपने उसके लिए कभी OBC की बात तो नहीं की यदि इस आर्टिकिल में यदि आपने डाला होता OBC की बात तो आप जब करिये बहुत अच्छा इतने वर्सों से आपको नहीं दिखाई दिया उसी तरह से 1947 से लेकर उन्चास तक ये पूरा सम्विधान सभा चलता रहा परसों से यही भासन सुन रहे हैं सर इस Constituent Assembly से लेकर उन्चास बावन से लेकर आज तक चुना हुआ कभी किसी ने राज्यसभा में रिजर्वेशन की बात नहीं की बिधान परिशद में बात नहीं की आज भी राज्यसभा में सिरूल कास और सिरूल ट्राइब को रिजर्वेशन नहीं है बिधान परिशद में सिरूल कास सिरूल ट्राइब को रिजर्वेशन नहीं है आप कौन सी नई बात के बाट केवल पॉलिटिकल एंगल के लिए ले आते हैं? आपने जब नहीं किया, जब तक आज तक जो है भारत के सम्विधान में यह कहा गया कि राजिसवा में कोई reservation नहीं होगा, विदान परशद में कोई reservation नहीं होगा, और जब माना ये प्रदान मंत सब्सक्राइब कर रही है और सीट बढ़ाने की बात सब पढ़ लीजेगा इस आर्टिकल को इसमें कहा गया है कि 2026 तक सभी चीजों को हमने फ्रीज कर दिया है आप उसके ऊपर जो है काते हैं कि 2024 से लागू कर दीजिए तुरत सुप्रिम कोट में जाएगा और सुप्रिम रिजर्वेशन नहीं दे और जिस तरह से आप केवल राजनिती के माध्यम से इस महिला रिजर्वेशन को लॉली पाप बनाते रहे घुमाते रहे वही भारती जन्ता पाट्टी करे हमारे प्रधान मंत्री जी हैं जो कहते हैं कि जिसकी मैं सुरुबात करता हूं उसका अंत और भी करता हूं यदि यह महिला रिजर्वेशन यहां आया है तो महिलाओको अधिकार मिलेगा मिलकर रहेगा दुअ की कोई ताकत इसको नहीं रोक सकती है लेकिन इनके यहां क्या दिक्कत है इनके यां सबसे बड़ी दिक्कत है और अभी जितने स्पीकर बोलने वाले हैं और डी लिविटेशन के बाद जो है हम उसको लागो करेंगे और यह आर्टिकल 82 का रहा है यह 82 का रहा है सर सर पूरे पूरे देश दुनिया में कोरोना के कारण लोग मरे माने प्रधान मंत्री जी के कारण आज 140 करोड लोग बच गए इस पारलेमेंट को चलाने में आप जैसे लोगों को क्या समस्या हुई सर लोग सभा राजी सभा लोबी सभी जगा सांसाग बैट कर कानूल पास करते रहे भाई मरता था तो भाई का लाज जलाने के लिए कोई नहीं जाता था पिटा मरते थे तो पिटा का लास लाने के लिए बेटा नहीं जाता था। उस कोरोना से बचकर हम आये हैं दो साल के बाद, आपका तो आपने क्यों नहीं कराया, आपने क्यों नहीं कराया। कितने लोग दो रोड पर घूम रहेते कितने लोग ते जो खाना खिला रहेते सारे जगह के ट्रेंड बंद marate शारे जगह की इस्तिवियां बंदी बाग पूरा जो है भारत जो है किस तरह के विकट पर स्थिति में था सर मानिय प्रधान मंत्री जी 140 क्रोण लोगों को बचा के लाए हैं और सेंसस जो संबेधानिक चीज है उसको जब हम लागू करेंगे यह लागू होगा आज आप का रहें क्यों ने लागू किये देश में फिर से यह गलत तरह का माहौल पैदा करने की कोशिस करने सर 2020 और 21 के माहौल के बाद करोना के बाद कैसे सेंसस लागू हो सकता था कैसे सेंसस हो सकता था और मानि को रिजर्वेशन में लगाई यही तो इस बिल में 334 से जिसके बारे में की मादी कानून मंत्री जी का रहते है सर लेकिन क्या समस्या है कि यह अपने जो 26 पार्टियों का एक जो घमंडिया गठबंदन मनाया है सर इंडी एलाइंस इंडी एलाइंस उसके सारे नेताओं का मैं हासन पढ़ रहा था आज सोनिया जी जब बोल रही थी तो मुझे लग रहा था कि वो राजनीती से उपर उठकर बोलेंगे तो कि वो अपोजिशन की आवाज थी मैं उड़ा सम्मान करता हूं सर इस महिला रिजर्वेशन के लिए जिन महिलाओं ने पार्लेमेंट के अंदर और पार्लेमेंट के बाहर सबसे ज़्यादा वो आवाज उठाई वो बेंगॉल की गीता मुखरजी थी और भारते जनता प लागू होने वाला है और मानिय प्रधानमंत्री जी लेकर आए हैं इन दो महिलाओं का लेकिन सोनिया जी ने अपने पूरे भासन में ना गीता मुखर जी का जिक्र किया ना सुस्मा स्वराज का जिक्र किया यह किस तरह की राजडिती है अपना क्रेडिट लेना जाती है कि यह बिल आपका नहीं है आप जो बिल ने कराए वो गलत बिल है और यदि इसके लिए किसी ने अंदोलन किया तो वो गीता बुकरजी है वो सुसमा सुराज है आपने यह नहीं बोलतर इस महिला बिल में भी राज़नीती करने की कोशिस की और आज का पूरा क्रेडिट जो जीत पर्टी का बिल है और यह मानी प्रणार मेंतरी जी का पिल है आपको यह मानना पड़ेगा दूसरा सवाल है दूसरा सवाल है कि इनके जो अपोजिशन के लोग है सब जो 26 पार्टीयों का इंडी गटवर्दन मना है इसमें आप समझे इनकी भावना कैसे महिलाओं के बारे यह कैसा सोचते हैं, अब नहीं रहे, इसी सदन के सदस थे, राजसवा के सदस थे, इनके पार्टी के बड़े नेता थे, अपोजिशन के, वो कहते हैं, कि परकटी महिलायां आजाएंगी, क्या महिलाओं के लिए इस तरह की बाते हो नहीं ची ओ, दूसरी बात दूसरी बात जो है ये दूसरे नेता जो है 2011 में मैं अध्यक जी आपको दो कहानी बताना चाहता हूं और ये वर्सों से मेरे मन में था इस पार्लेमेंट में दो बार संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बन कर आया अनुराग ठाकुर जी से लेकर राजना जी सवों के साथ काम करने का मौका मिला सर 2011 और 2013 में दो भेंकर घटना हुई इसी वेल में 2011 में जब 2010 में ये बिल पास हो गया राज्यसभा में और जब यहाँ 2011 में जिसकों कि ये लागू नहीं करना चाहते थे बिल लेकर आए के सांसदों को इसी कॉंग्रेस में इसी वेल में पीता सर दो बिल था एक महिला रिजर्वेशन का 2011 में और 2013 में प्रमोशन इन रिजर्वेशन और प्रमोशन इन रिजर्वेशन में मैं जब बात करूँगा तो ये पूरे के पूरे बेंच खड़े हो जाएंगे सर यही वी हरायन स्वामी बिल को पेस कर रहे थे समाजबादी पार्टी के यसबीर सिंग मैं सबसे पहले बेल में ये उसका कॉलर पकड़ने के लिए कोई आया तेही मैडम स्वीमती सोनिया गाधी जिती और नीरत सेखर वहाँ खड़े थे, मुलायम सिंह यादब बाहर थे, और मैं वहाँ से कूत का टेबल पर आया, और मैंने कहा कि आप यहां की तानासा नहीं है, आप यहां की रानी नहीं है, इस बेल में आप मार पिट नहीं कर सकती हैं, और इनके जो तिने लेपिडेट थे, विलास मुतेबार से लेकर सबनुद को पिटा, यह दो रोग हटनाएं जो है, चाहें महिला रिजर्वेशन का हो, चाहें यह प्रमोशन रिजर्वेशन का हो, यह पारलिमेंट हैसर सब को सत्य बोलना चाहिए, और मुलायम सिंह यादब ने कहा, यदि बीजेपी नहीं होती तो आज के डेट में हमारे सांसद नहीं बसते, आपने तो सांसदों के हद्या करने की गोश्चिस के, और उसी दल के साथ, उसी 26 दल के साथ, यह आए हैं जिनका की मांसिकता ही नहीं है, कि महिला को रिजर्वेशन मिले, चाहे वो रास्टे जनता दल है, चाहे वो समाजबा इस संविधान के विरोध में जाकर और उसके सारे उधारण यह 96 से लेके आस तक क्यों नहीं लागू हुआ, उसी के कारण यह कभी OBC रिजर्वेशन की बात करते हैं, कोटा विदिन कोटा की बात करते हैं, राज्यसभा में जो है उसको अधिकार देने की बात करते हैं, वि इस गरीब परिवार के बैटे होकर इस पार्लिमेंट में आए हैं से, जैसे मैंने बात कहीं कि मेरे माँ पिताजी, मेरे माँ पिताजी आज भी गाउं में रहते हैं, यदि बाबा सहाब अमबेदकर का यह संपिधान नहीं होता, भारती जनता पार्टी में होती, उस दिर मे मैंने कहा, उस दिन में मैंने कहा, कि आपने गाउं नहीं देखा है, गरीभी नहीं देखा है, महिलाओं के स्थितियां नहीं देखी है, आपने जो जो कानून पास किये, वो महिलाओं के खिलाफ है, यदि 498 आपने पास किया, जिसका आप क्रिडिट लेना चाहते हैं, तो उस महिलाओं को रोकने का प्रियास किया महिलाओं को बढ़ाने का प्रियास नहीं किया और हम जो बिल्ले कराए हैं जो मानने प्रधान मंत्री जी के नेत्रित में ये इतिहास रचने जा रहा है और ये जो इतिहासिक पल है और श्मिकर साहब आपके जीवन का जो इतियासिक पल है कि उस कुरसी पर आप भी राजबान है जिस पल में ये इतियास बन रहा है वो केवल और केवल मानमी मोदी जी की देन है भारती जन्ता पार्टी की देन है हम संविधान संदत काम करते हैं और मेरा सबों से आग रहोगा कि दल पार्टी से उपर उठकर जो ये संविधान आर्टी के लेटी 2, 243D और 243T जिन आधार पर ये संविधान चलता है उसके आधार पर श्रीमती कनी मोजी जी